दोस्तों, जब भी blood pressure की बात की जाती है तो ज़्यादातर लोग हाई ब्लड प्रेशर के बारे में तो जानते हैं, लेकिन लो ब्लड प्रेशर के बारे में बहुत ही कम लोगों को पता होता है। जबकि सच्चाई यह है कि वर्ल्ड में बड़ी तादाद में लोग Low BP की समस्या से पीड़ित होते हैं, लेकिन उन्हें इनके लक्षणों के बारे में पता नहीं होता, लिहाजा वे इसे सामान्य चक्कर आना समझकर इग्नोर कर देते हैं। लेकिन वो लोग ये नहीं जानते, अगर Low BP की समस्या गंभीर हो जाए तो ब्रेन तक पहुंचने वाले ऑक्सीजन और जरूरी पोषक तत्वों में रुकावट आ सकती है। दोस्तों, Low BP की समस्या को हल्के में लेना आपके लिए खतरनाक हो सकता है। आज इस वीडियो में बात हम करेंगे कि Low BP के क्या कारण हैं, क्या इसके लक्षण हैं, और अगर आप लो ब्लड प्रेशर का इलाज ढूंढ रहे हैं तो हम यहाँ आपको बताएंगे कि Low BP से बचने के लिए आपने क्या उपाय करने हैं। लेकिन सबसे पहले हमें यह जानने की जरूरत है कि blood pressure होता क्या है। दोस्तों, हार्ट पंपिंग से ब्लड को आर्टरीज के जरिए शरीर की बाकी अंगों तक पहुंचाता है और इसके लिए जो पावर लगती है उसे blood pressure कहते हैं। अलग-अलग सिचुएशन में blood pressure कम या ज़्यादा हो सकता है। सामान्य तौर पर किसी भी व्यक्ति का blood pressure 120/80 के स्तर पर होना नॉर्मल होता है। इसमें थोड़ा अप डाउन हो सकता है, लेकिन यदि इसका स्तर 90/60 या उससे भी कम है तो ये लो ब्लड प्रेशर माना जाता है। अब बात करते हैं इसके लक्षण की कि कैसे आप पहचानोगे कि धीरे-धीरे करके आप Low BP की तरफ बढ़ रहे हैं। नॉर्मली जब आप अचानक बेहद कमजोरी महसूस करें या चक्कर आए तो ये लक्षण Low BP को शो करते हैं। लेकिन मेन रूप से थकान हो गया, डिप्रेशन, जी मिचलाना, प्यास लगना, धुंधला दिखाई देना, स्किन में पीलापन, हार्ट बीट का कम या ज़्यादा होना, शरीर का ठंडा पड़ जाना, आधी अधूरी और तेज सांसें आना, ये सब Low BP के लक्षण हैं। तो दोस्तों, अब बात करते हैं ऐसे क्या कारण हैं जिससे कि हमारा बीपी लो हो जाता है। अगर आपको हार्ट से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम में भी कई बार ऐसा होता है कि आप Low BP के शिकार हो जाओ, क्योंकि हार्ट से जुड़ी प्रॉब्लम में शरीर में खून सही तरीके से सर्कुलेट नहीं हो पाता और blood pressure लो हो जाता है। दूसरा, खून की कमी। कई बार शरीर में खून की कमी के कारण भी Low BP हो जाता है। किसी बड़ी चोट या अंदरूनी रक्तस्राव के कारण शरीर में अचानक खून की कमी हो जाना, या फिर शरीर में कुछ जरूरी पोषक तत्व जैसे विटामिन बी ट्वेल्व या आयरन की कमी हो जाए तो व्यक्ति एनीमिया का शिकार हो जाता है। इससे भी लो ब्लड प्रेशर की समस्या हो सकती है। प्रेगनेंसी के दौरान भी संभावना अधिक है कि आपका बीपी लो हो जाए। वैसे तो प्रेगनेंसी के दौरान बीपी का लो होना एक आम बात है, लेकिन रेगुलर अगर ऐसा हो रहा है तो आपको तुरंत अपना चेकअप कराना चाहिए। अगर आप पानी कम पीते हैं तो भी Low BP की समस्या हो सकती है, क्योंकि पानी कम पीने से आपकी बॉडी डिहाइड्रेट हो जाती है, उसकी वजह से भी Low BP की समस्या हो जाती है। अगर आपकी हेल्थ से जुड़ी हुई कुछ प्रॉब्लम जैसे डायबिटीज़, थायराइड, एडिसन्स डिसीज आदि है तो भी आप Low BP के मरीज हो सकते हो।
इसके अलावा किसी प्रकार का टेंशन, सदमा लगना, डर जाना, इन्फेक्शन आदि होने पे भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि Low BP का Treatment क्या है, क्या इसका इलाज है, क्या ऐसे प्रोडक्ट यूज़ किए जाएं कि जिनका यूज़ करके हम इस प्रॉब्लम से बच सकते हैं। तो दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ Low BP के लिए तीन शानदार ऐसे प्रोडक्ट जिनका यूज़ करके आप इस समस्या से बच सकते हो। तो पहला प्रोडक्ट है हमारा Ganoderma. दोस्तों Ganoderma को जड़ी बूटियों का राजा कहा जाता है। अपने यहाँ जैसे तुलसी की पूजा की जाती है, वैसे चीन और जापान में इसकी पूजा की जाती है। Ganoderma हमारी बॉडी में एंटीवायरस की तरह काम करता है। जैसे कंप्यूटर के अंदर हम डालते हैं एंटीवायरस, तो उसी तरीके से ये हमारी बॉडी में एंटीवायरस का काम करता है, यानी पूरी बॉडी को स्कैन करता है और धीरे धीरे करके बीमारियों को बाहर निकाल देता है। इसके अंदर दोस्तों 280 गुणकारी पोषक तत्व होते हैं जो हमारी बॉडी की साफ सफाई करते हैं तथा फ्री रेडिकल्स को बाहर निकालते हैं। अगर आपकी बॉडी के अंदर कोई ट्यूमर या गांठ वगैरह हो तो उसको भी गलाने की क्षमता रखता है। Ganoderma के अंदर कैंसर की कोशिकाओं को नष्ट करने की अपार क्षमता होती है। इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट होता है जो शरीर के इम्यून सिस्टम को स्ट्रांग बनाता है। दूसरा जो प्रोडक्ट है हमारा दोस्तों वो है Colostrum. दोस्तों गाय जब बछड़ा देती है तो बछड़ा देने के छः घंटे के बाद जो गाढ़ा पीला दूध निकलता है, जिसे अपनी लोकल लैंग्वेज में खीस भी बोलते हैं, तो ये उससे तैयार किया जाता है। Colostrum हमारे शरीर की इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करके बीमारियों से हमें बचाता है। ये हमारी त्वचा को लचीला बनाता है, शरीर को ऊर्जा प्रदान करता है। यह हमारी नई कोशिकाओं का निर्माण करता है तथा पुरानी जो कोशिकाएं हो जाती हैं उनकी रिपेयरिंग करता है। इसके अंदर आठ प्रकार के ग्रोथ फैक्टर होते हैं और साथ-साथ इंसुलिन बढ़ाने वाले कारक भी होते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों तीसरे प्रोडक्ट की। तीसरा जो प्रोडक्ट है वो है हमारा Spirulina. इसका अगर हम यूज़ करते हैं तो ये हमारे इम्यून सिस्टम को बढ़ाएगा, दिल और धमनियों को ये स्वस्थ रखेगा, पाचन तंत्र की सहायता करेगा, ब्लड में अगर खून की कमी है तो उसको दूर करेगा, ये आपके आंखों की रोशनी को भी बढ़ाएगा, स्किन से रिलेटेड प्रॉब्लम को ये बचाएगा। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो Low BP के बारे में। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ-साथ अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you very much.